Dr.apj Abdul Kalam के जीवन की कहानी। नमस्ते दोस्तों, आज हम आपके सामने dr.apj Abdul Kalam, भारत के पूर्व राष्ट्रपति और एक मशहूर वैज्ञानिक के जीवन की कहानी प्रस्तुत कर रहे हैं। उनका जीवन एक प्रेरणादायी उदाहरण है जो हमें सामरिक जीवन में उच्चतम संगठनात्मक और वैज्ञानिक मानसिकता के साथ जीने का संदेश देता है। बचपन का सपना। abdul kalam की बचपन की कई तस्वीरें दिखाई देती हैं, जहां वो गर्व से खेलते हैं और पढ़ाई करते हैं। वक्ताओं, डॉक्टर abdul kalam का जन्म 15 अक्टूबर 1931 में हुआ था। उनके पिता श्री जैनुल आबदीन और माताजी की संगठनात्मक मानसिकता ने उनके जीवन को प्रभावित किया। सफलता की कठिनाइयों का सामना। यहाँ वो शिक्षा के लिए राष्ट्रीय इंजीनियरिंग कॉलेज में दाखिल होते हैं और पढ़ाई करते हैं। dr.kalam अपने जीवन के अगले पड़ाव में अपने अद्भुत वैज्ञानिक योग्यताओं को साबित करते हैं। उन्होंने अपने जीवन में कई सफलताएं प्राप्त की, जिनमें नागरिकों के लिए मिसाइल और रक्षा संबंधी प्रोजेक्ट्स में योगदान शामिल था। योगदान शामिल था। भारत के Missileman. इस दौरान वो अपने टीम के साथ काम करते हैं और मिसाइल परीक्षणों का संचालन करते हैं। dr.kalam ने भारतीय मिसाइल प्रोग्राम को नई ऊंचाइयों तक ले जाने के लिए महत्वपूर्ण योगदान दिया। उन्होंने आंतरिक सुरक्षा के क्षेत्र में अपने नेतृत्व का प्रदर्शन किया और भारतीय वैज्ञानिकों को प्रेरित किया। भारत के राष्ट्रपति। यहाँ वो भारत के राष्ट्रपति के रूप में स्वीकार किए जाते हैं। डॉक्टर abdul kalam की सबसे प्रसिद्ध भूमिका राष्ट्रपति के रूप में थी, जब उन्होंने भारतीय राष्ट्रपति के पद को संभाला। वो एक गर्वनीय, न्यायसंगत और दृढ़ नेता थे जिन्होंने जनता के बीच बहुत लोकप्रियता प्राप्त की। dr.apj Abdul Kalam की कहानी हमें एक महान वैज्ञानिक, एक महान नेता और एक सर्वोच्च मनुष्य के रूप में प्रेरित करती है। उनके जीवन और संघर्ष से हमें विजय प्राप्त करने की प्रेरणा मिलती है। हमें उनके मौजूदा महत्वपूर्णतम योगदान की याद रखनी चाहिए और उनकी मार्गदर्शन में चलना चाहिए। महत्वपूर्णतम योगदान की याद रखनी चाहिए और उनकी मार्गदर्शन में चलना चाहिए।